आज मैं आपके साथ शूर करने वाली हूँ बैक एकने यानि पीट पर जो पिम्पल्स हो जाते हैं उनको दूर करने का एक बहतरीन ट्रीटमेंट बहुत ही इफेक्टिव है ये ट्रीटमेंट और हफते से 10 दिन में आपके बैक एकने एकदम से गायब हो जाएंगे और बैक ज प्यारी सी सब्सक्राइबर है मेरी और उन्होंने मुझसे पूछा था कि बैक एकने को कैसे क्योर कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजे शियर कर दीजे अपने फ जैसे हमारे फेस पर सिबिशिस ग्लैंड होती है जो कि और प्रोड्यूस करती है वैसे ही हमारी बैक पर भी सिबिशिस ग्लैंड होती है जो कि और प्रोड्यूस करती है जब किसी रीजन की वज़े से ये सिबिशिस ग्लैंड ज्यादा और प्रोड्यूस करने लगती है या इस oil के साथ dust, पसीना, you know, pollution ये सब mix होता है तो back acne होने शुरू हो जाते है well, sebaceous glands, oil ज्यादा क्यों produce करते हैं या तो आपको hormonal imbalance की problem है या फिर आप किसी ऐसे area पर रहते हैं जहां का weather बहुत ही, you know, humid है तो भी आपको ज्यादा oil secretion होगा sebaceous glands में या फिर आप बहुत ज्यादा oily stuff खाते हैं या आप बिल्कुल भी exercise नहीं करते हैं आपका lifestyle जो है वो बहुत ही ज्यादा sedentary है तो ये सब reasons होते हैं plus जो oil secret होता है उसके साथ अगर पसीना, dirt and dust mix होते हैं तो आपको pimples या infections की problem हो जाती है well causes को side में रखते हैं हम बता देती हूं solution बैक एकने को दूर करने का sure short formula है ये और इसके 3 parts है first part में हम cleansing करेंगे second part में toning करेंगे and third is your back pack तो first two processes are very very important लेकिन अगर आपके back acne बहुत ज्यादा है लाइक बीस तीस पचास एकने हैं बैक पर तो आप पैक भी जरूर लगाईगा अगर थोड़े बहुत हैं 5-6-8-10 हैं तो आप first and second process को ही daily कीजिए आपको बहुत relief मिलेगा तो चलिए start करते हैं first process is cleansing cleansing is very very important खाली साबून से या body wash से clean कर लेना काफी नहीं है एकने को उसके लिए आपको antibacterial method से clean करना ज़रूरी है तो इसके लिए हम लेंगे एक चमच baking soda, baking soda में antimicrobial properties होती हैं और skin को अंदर से pores को अंदर से clean करने में बहुत effective होता है ये baking soda को मीठा soda या खाने वाला soda भी कहते हैं baking powder नहीं लेना है baking soda लेना है याद रखना है और ये किसी भी grocery store पर आपको आसानी से मिल जाता है तो एक चमच baking soda हमने लिया इसमें हम एक चमच पानी मिला लेंगे और इस तरह से cotton ball को इसमें dip करेंगे और इससे आपको अपने pimples वारे area पर dab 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 करना है well आप अपने आप नहीं कर सकते हैं तो किसी की help ले सकते हैं अपनी ममा की या sister की तो इस तरह से इसे back पर आपने dab करना है pimples के उपर तो ये तो हुआ first process first process को करने के बाद आपको 10 minutes के लिए wage करना है और उसके बाद आपको करना है second process जो है toning का process 10 minutes के बाद आप अपनी skin को गीले towel से या गीले कपड़े से wash कर लेंगे या धो ले लेंगे अब हम करेंगे toning of the skin toner back acne के लिए बहुत जुरूरी है क्योंकि ये back acne को treat करना बहुत मुश्किल होता और जब ये ठीक हो भी जाते हैं तो scars छोड़ जाते हैं तो scars को prevent करने के लिए toning करना बहुत जुरूरी है इससे जल्दी ठीक भी होते है back acne और आपके scars नहीं छोड़के जाएंगे तो इसके लिए आप क्या करेंगे एक कप गरम पानी लेंगे उसमें एक green tea bag डाल देंगे green tea infuse होने के लिए wait करेंगे पांच से साथ मिनट के लिए तो ये green tea देखिए हमारी infuse हो चुकी है अब इसमें आपको add करना है दो चमच apple cider vinegar यानि सेब का सिर का सेब का सिर का anti-microbial properties से भरा होता है साथ ही ताथ स्किन की सूजन और redness को ठीक करता है ये और pimples की अगर आपको बहुत ज्यादा frequency है बार बार आते है तो उसको भी क्योर करता है तो दो चमच apple cider vinegar मैंने डाल दिया है next ingredient डालने आपको tea tree oil this is also very good of for back acne tea tree oil आपके back acne को जड़ से खतम कर देता है तो 5-6 बूंदे tea tree oil की इसमें मिला देंगे ये आपका back toner बन गया है इसे आप cotton ball की help से अपनी back पर लगा लीजे या फिर इस तरहां की spray bottle में इसे fill कर लीजे और back पर अपनी spray कर लीजे ये काम आपको दिन में दो बार करना है एक बार नहीं दो बार करना है cleansing एक बार करनी है लेकिन toning जो है वो दो बार करनी है अगर आप जल्दी back acne से चुटकारा पाना चाहते हो तो यहां पर clear कर देना चाहती हूं because सबकी skin अलग होती है किसी की sensitive होती है तो किसी की you know बहुत ज्यादा hyper allergic होती है तो इसलिए जब भी कोई home remedy या home made thing try करें अपनी skin पर प्लीज एक patch test जुरूर कर लिया करें अपने कान के पीछे या कोनी पर लगा के पहले देख लें जो भी आपने DIY बनाया अगर आपको कोई itching कोई rashes को को irritation नहीं होती है तो ही अपने दूसरे body part पर affected area पर लगाएं ठीक आपकी skin के pH balance को maintain करेगा और back acne की problem को जड़ से खतम करेगा तो इसके लिए आपको चाहिए एक चमच मुलतानी मित्टी मुलतानी मित्टी as you know की oiliness को reduce करती है ऐसी vicious gland से oil कम produce होगा next ingredient is one spoon of neem leaf powder यह natural antibiotic का काम करता है और आपकी pimples को सुखा देता है third thing is one spoon of rose water it's a natural toner again बहुत सूध करता है आपके pimples को skin को बहुती soothing effect देता है ठंडग देता है and fourth thing is one spoon of aloe vera gel aloe vera gel में salicytic acid होता है जो की आपके pimples के लिए बहुत अच्छे से काम करता है scars आने को रोकता है और skin को rejuvenate करता है pimples को heal करता है साथ ही साथ aloe vera gel आपके pimples की redness को भी reduce करता है अगर खुजली irritation की problem है तो वह भी आपको नहीं होती है तो इन सब चीजों को आपने mix कर लेना है अच्छे से और ये आपका back pack बनकर anti acne pack बनकर तयार हो गया अगर आप face पे भी आपके acne है ना तो ये three step process करो आपके face acne भी दूर हो जाएंगे और back acne को दूर करना हाला की बहुत difficult होता है बट ये system 100% काम करता है मैंने जितने भी लोगों को आज तक बताया है सब के लिए effective राय है तो you can try it for sure और इस तरीके से आपने इस backpack को अपनी back पर लगा लेना है then you have to wait for 15 to 20 minutes ताकि ये ज्राय हो जाया अच्छो से और उसके बाद आप नहा लीजे या बैक को wash कर लीजे so this is the simplest process to remove to get rid of back acne बहुत ही easy है बहुत ही effective है इन सब चीजों के link मैंने description box में दे दिये है आप चाहो तो links को click करके खरीच सकते हो जो भी चीज़े मैंने इन में use की है and अगर आपको भी back acne है तो आप ये formula ज़रूर try कीजे आपको फरक ज़रूर पढ़ेगा तो ये था मेरा आज का वीडियो कैसा लगा ही वीडियो comment करके बताईएगा like का बटन thumbs up का बटन अभी तक तो आपने दबा ही दिया होगा अभी तक नहीं दबाया है तो अभी दबा लीजे और मेरे शानल को subscribe कर लीजेगा subscribe करेंगे तो bell icon को ज़रूर दबाईएगा घंटी का बटन ज़रूर ज़रूर दबाईएगा तभी आपको notifications मिल पाएंगे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपने चैनल पर upload करूँगी साथ ही साथ इस वीडियो को please या शेर कर दिया करो अगर आप शेर करोगे तो you know मेरी थोड़ी सी help हो जाएगी and I need your help so please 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 share this video with your friends and family and अगर आपने मेरे पिछले वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो आप description box में दिये गए links पर click करके देख सकते हैं या फर इस screen में मैंने पिछले दो वीडियो के links दिये हैं आप उनको click करके भी ये वीडियो देख सकते हैं और आपको भी अगर कोई health या beauty issue है और आप चाहते हैं उसका solution तो आप please comment करके मुझे बताईएगा हो सकता है कि अगला वीडियो आप पर ही dedicated हो आपके ही topic पर वीडियो में बनाऊं तो इसलिए अपनी कोई भी health या beauty query मेरे साथ जरूर जरूर फियर कीजेगा तो ये था मेरा आज का वीडियो फिर मिलूंगी आप से एक अच्छे से health tip या फिर किसी beauty वीडियो के साथ तब तक के लिए take good care of yourself stay healthy, stay happy, stay beautiful, bye bye